Good morning dear students, I hope you are well and good. बेटा SST में हमारा चैप्टर 16 मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट चल रहा है बेटा। I hope कि आपने उसको अच्छी तरह से रीड किया होगा, समझा होगा और साथ-साथ में लर्न भी कर रहे होंगे। जो आपको लर्निंग वर्क दिया जा रहा है वो आप साथ-साथ कर रहे होंगे, राइट करके भी देख रहे होंगे बेटा, ठीक है। अच्छी तरह से स्पेलिंग के साथ लर्न करना है बेटा। बेटा कल जो क्वेश्चन हमने किए थे वो आपने कर लिए होंगे, उससे आगे आज हम क्वेश्चन कर रहे हैं, आप इन्हें ध्यान से समझिएगा। देखिए बेटा क्वेश्चन है हमारा, which cities are connected through golden quadrilateral. क्या कि गोल्डन क्वाड्रिलेटरल से कौन-कौन सी सिटीज़ कनेक्ट हैं बेटा। तो जो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल है ना, ये हमारा एनएच हाईवे है बेटा, नेशनल हाईवे है, ठीक है। ये बेटा हमारे चार जो बड़े सिटी है ना, जो बड़े मेट्रोपॉलिटन सिटी है ना, उनको जोड़ने का काम करता है बेटा। और इस गोल्डन क्वाड्रिलेटरल से हमारे चार सिटीज़ जुड़े हुए हैं बड़े। कौन-कौन से हैं बेटा? वो है मुंबई, कोलकाता, चेन्नई एंड दिल्ली बेटा, ठीक है। कौन-कौन से हैं? मुंबई, कोलकाता, चेन्नई एंड दिल्ली बेटा। ये आपका आंसर रहेगा। कौन-कौन से हम क्या लिखेंगे, यहाँ से विच सिटीज़ हटा देंगे बेटा और इसकी जगह पर क्या लिखेंगे, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता एंड दिल्ली, ठीक है। क्या लिखेंगे? मुंबई, चेन्नई, कोलकाता एंड दिल्ली। ये लिखकर हम ये पूरा लिख देंगे आगे, are connected through golden quadrilateral बेटा, ठीक है। तो ये आपके चार सिटीज हो गए जो किससे जुड़े हुए हैं, गोल्डन क्वाड्रिलेटरल से। कौन-कौन से हो गए? मुंबई, कोलकाता, चेन्नई एंड दिल्ली। आप इनको आगे पीछे लिख सकते हो बेटा। अब नेक्स्ट है बेटा, व्हाट आर हाईवेज। हाईवेज क्या होते हैं बेटा? हाईवेज बेटा वो बड़े-बड़े रोड्स होते हैं जो बड़ी बड़ी सिटीज़ को जोड़ने का काम करते हैं, सिटी और टाउन को जोड़ने का जो काम करते हैं ना, ये होते हैं बेटा हाईवेज। और ये बड़े रोड होते हैं, ठीक है। इनके ऊपर बेटा कई व्हीकल एक साथ चलते हैं, आने के लिए अलग रास्ता होता है, जाने के लिए अलग लाइन बनी होती है, ठीक है। तो ऐसे रोड जो बड़े-बड़े होते हैं, सिटीज़ और टाउन्स को कनेक्ट करते हैं बेटा एक दूसरे के साथ, वो हाईवेज होते हैं। इनके ऊपर व्हीकल्स दो तीन से ज़्यादा एक साथ चल सकते हैं बेटा, ठीक है। तीन चार व्हीकल एक साथ चल सकते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बेटा हाईवेज का? Highways are the big roads between towns and cities, या highways are the big roads that connects big cities and towns, ठीक है बेटा। हमने क्या लिखवा रखा है नोटबुक में? Highways are the big roads between towns and cities. Towns and cities के बीच में जो बड़े रोड होते हैं वो क्या होते हैं? हाईवेज होते हैं बेटा। आप देखिए बेटा नेक्स्ट है, हम ये कर रहे हैं question number fifth, differentiate between water transport and air transport. Water transport और एयर ट्रांसपोर्ट को डिफ्रेंशिएट करना है, क्या डिफरेंस है इसमें बेटा? बेटा सबसे पहले हम वाटर ट्रांसपोर्ट करते हैं। बेटा वाटर ट्रांसपोर्ट क्या होता है और एयर ट्रांसपोर्ट क्या होता है, आपने ये पढ़ा है बेटा, समझा भी है। बेटा वाटर ट्रांसपोर्ट वो ट्रांसपोर्ट होते हैं that move in water, जो कि वाटर में मूव करते हैं, जबकि एयर ट्रांसपोर्ट वो होते हैं मूव इन एयर। ठीक है, हम क्या लिखेंगे, वाटर ट्रांसपोर्ट लिख देंगे एक साइड में, एक साइड में एयर ट्रांसपोर्ट। वाटर ट्रांसपोर्ट में लिखेंगे दे मूव इन वाटर, ये वाटर में मूव करते हैं, जबकि एयर ट्रांसपोर्ट में लिखेंगे दे मूव इन एयर, ये एयर में मूव करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट बेटा वाटर ट्रांसपोर्ट में हमारे क्या आते हैं, इसके अंदर बेटा हमारे शिप्स, बोट्स, ग्लाइड, सबमरीन ये आते हैं बेटा। ठीक है, शिप, बोट ये आते हैं। जबकि एयर ट्रांसपोर्ट में हमारे क्या आते हैं बेटा, इसके अंदर हमारे एरोप्लेन, हेलीकॉप्टर ये आते हैं बेटा। ठीक है, फिर बेटा वाटर ट्रांसपोर्ट क्या होते हैं बेटा, वाटर ट्रांसपोर्ट जो है सस्ते होते हैं, these are cheap, ये सस्ते होते हैं। जबकि जो एयर ट्रांसपोर्ट होते हैं बेटा, these are fastest, ये फास्ट होते हैं। ठीक है, आगे बेटा, सॉरी बेटा, these are cheap, ये सस्ते होते हैं, these are costly, ये महँगे होते हैं, कॉस्टली। ठीक है, फिर वाटर ट्रांसपोर्ट क्या होते हैं बेटा, दे मूव स्लो, ये स्लो चलते हैं, और दे मूव फास्ट, ये फास्ट मूव करते हैं। ठीक है, तो आपको क्या याद रखना है, वाटर ट्रांसपोर्ट are cheap होते हैं, इसमें हमारे बोट शिप आते हैं, they are slow होते हैं, ये स्लो चलते हैं, ये मूव इन एयर में। एयर ट्रांसपोर्ट हमारे एयर में चलते हैं, they move fast, they are costly, और इसमें एरोप्लेन, हेलीकॉप्टर आते हैं बेटा। नेक्स्ट है write any two merits of land transport. Land transport के दो फायदे क्या हैं बेटा? बेटा लैंड ट्रांसपोर्ट के बहुत से फ़ायदे हैं। एक तो ये आसानी से हर जगह पर मिल जाते हैं, ठीक है। दूसरे बेटा ये सस्ते पड़ते हैं, एयर ट्रांसपोर्ट महँगा पड़ता है जबकि लैंड ट्रांसपोर्ट सस्ता पड़ता है। तो हम, हमें इसके टू ही मेरिट्स लिखने हैं, तो हम क्या लिखेंगे, two merits of land transport are, number one these are cheap, ये सस्ते होते हैं। नंबर टू बेटा they are easily available available everywhere, ये कहीं पर भी आसानी से मिल जाते हैं बेटा, ठीक है। चाहे छोटा गाँव हो चाहे बड़ा, हर जगह पर लैंड ट्रांसपोर्ट मिलता है, जबकि बेटा वाटर ट्रांसपोर्ट और एयर ट्रांसपोर्ट नहीं मिलते हमें, ठीक है। हमें छोटा सा गाँव है वहाँ पर भी बेटा हमें लैंड ट्रांसपोर्ट मिल जाएगा, साइकिल, स्कूटर, ऑटो कुछ तो मिल ही जाएगा। लेकिन अगर मान लीजिए हम ये सोचे कि हर जगह पर हमें शिप, बोट मिल जाए या एरोप्लेन मिल जाए तो नहीं मिल पाएगा, ठीक है बेटा। तो इसके दो कौन से हो गए बेटा, दो हमारे मेरिट्स। नंबर वन हो गया these are cheap, ये सस्ते होते हैं, और they are easily available everywhere, ये हर जगह पर आसानी से मिल जाते हैं बेटा, ठीक है। हाँ बेटा देखिए नेक्स्ट है What would happen if there were no transport system? क्या हो यदि ट्रांसपोर्ट सिस्टम ही नहीं हो? बेटा अगर ट्रांसपोर्ट सिस्टम नहीं होगा तो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होगा। हम जो है ना, हम छोटी दूरियाँ तो चले भी जाएँगे पैदल चलकर, लेकिन बड़ी दूरियाँ हम नहीं जा पाएँगे, ठीक है। हम नहीं तो अपने सामान को ले जा पाएँगे और नहीं हम खुद जा पाएँगे कहीं पर भी, ठीक है। तो क्या होगा बेटा कि हमारे लिए वेरी डिफ़िकल्ट हो जाएगा to move from one place to another place, ठीक है। अब इसका आंसर क्या हो जाएगा बेटा? If there were no transport system, यदि ट्रांसपोर्ट सिस्टम नहीं होगा तो it would very difficult for us to move from one place to another place, ठीक है। ये हो जाएगा इसका आंसर बेटा, ठीक है। It was very difficult for us to move from one place to another place if there were no transport system बेटा, ठीक है। तो बेटा ये आपके क्वेश्चन आंसर है फाइव जो आपको आज लर्न करने हैं। अच्छी तरह से बेटा समझ करके और फिर लर्न करने हैं, स्पेलिंग के साथ लर्न करने हैं बेटा। और फिर लर्न करने के बाद अपनी रफ नोटबुक में अच्छी तरह से स्पेलिंग के साथ ही लिखने हैं, स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करनी है। अगर मिस्टेक हो जाती है तो आप क्या करोगे, दोबारा से वो स्पेलिंग्स लर्न करोगे और उसे दोबारा से राइट करोगे बेटा, ठीक है। और अपने पेरेंट्स से चेक करवाओगे। ओके बेटा, थैंक्स। यही आज का आपका वर्क रहेगा।